नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और आपके समक्ष है आपके इतिहास विषय का सातवां अध्याय, जिसका नाम है ब्रिटिश काल में शिक्षा। विद्यार्थियों, इस चैप्टर में हमने पढ़ा कि भारत में अंग्रेज़ों के आगमन का प्रभाव सिर्फ हमारे सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक जीवन पर ही नहीं पड़ा, बल्कि हमारी शैक्षणिक व्यवस्था भी इससे काफ़ी प्रभावित हुई। तो विद्यार्थियों, इससे पहले मैं दो वीडियो पे आपसे चर्चा कर चुका हूँ, जिसमें मूल रूप से मैंने आपको प्राच्यवाद की परंपरा के बारे में बताया था, यानी कि प्रैक्टिस ऑफ ओरिएंटलिज्म के बारे में बताया था। इस परंपरा के अंतर्गत क्या था विद्यार्थियों की शुरुआत में अंग्रेज़ों ने जो भारतीय भाषाएं थी उनको बढ़ावा देने का काम किया और अंग्रेजी शिक्षा पर कोई विशेष कार्य नहीं किया। तो इसे ही हम कहते हैं प्राच्यवाद की परंपरा। भारतीय संस्कृति को बढ़ावा देना, भारत की जो भाषा है संस्कृत और उस समय की जो भाषा कामकाज की भाषा थी फारसी भाषा, उसको बढ़ावा देने का काम अंग्रेज़ों ने शुरुआत में किया। बाद में बच्चों, हमने एक और वीडियो के माध्यम से आपको मेकाले की शिक्षा पद्धति के बारे में भी बताया है और इसमें मैंने ये बताया कि किस प्रकार से मेकाले जो है वो भारतीय सभ्यता, संस्कृति और रीति रिवाजों के प्रति जो है तिरस्कारपूर्ण दृष्टिकोण रखता था। तो इसके बारे में भी हमने अध्ययन कर लिया है। अब चलिए विद्यार्थियों, अब हम वुड्स डिस्पैच के बारे में पढ़ते हैं, जो कि आपके पेज नंबर बानवे पे है। तो आप देख सकते हैं विद्यार्थियों, स्क्रीन पे है व्यवसाय के लिए शिक्षा, व्यवसाय के लिए शिक्षा वुड्स डिस्पैच। इस बात को फिर से ध्यान से सुनिएगा विद्यार्थियों, शिक्षा क्या चीज़ के लिए? व्यवसाय के लिए। और ये वुड्स डिस्पैच क्या है? अंग्रेजी का शब्द है विद्यार्थियों, इसे मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ, आप इस वीडियो पे बने रहें। तो चलिए विद्यार्थियों, यहाँ पे आप एक चित्र देख रहे हैं, ये चित्र जो है वो चार्ल्स वुड की तस्वीर है। अब ये चार्ल्स वुड कौन है और इन्हीं चार्ल्स वुड का संबंध वुड्स डिस्पैच से है। तो यहाँ पे विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे फोकस करें और ध्यान से देखें। सन अठारह सौ चौवन ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के लंदन स्थित कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने भारतीय गवर्नर जनरल, उस समय भारतीय गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी थे, को शिक्षा के विषय पर एक नोट भेजा। विद्यार्थियों, समय को थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन के भारतीय प्रथम स्वतंत्रता संग्राम या जो हम सिपाही विद्रोह भी कहते हैं, उससे तीन साल पहले यानी कि अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ चौवन में क्या हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो लंदन में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स हैं, वहाँ से एक चिट्ठी आती है, किसके नाम में? लॉर्ड डलहौजी के नाम पे, ठीक है। तो वो जो नोट भेजा गया, वहाँ से जो चिट्ठी भेजी गई, उसे ही हम कहते हैं चार्ल्स वुड का डिस्पैच, है ना? उसको हम कह सकते हैं चार्ल्स वुड का नीति पत्र या वुड्स डिस्पैच। तो भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में इसको हम लोग मैग्ना कार्टा के नाम से भी जानते हैं। इस दस्तावेज़ में भारत की भावी शिक्षा हेतु एक बृहत योजना तैयार की गई थी। विद्यार्थियों, वुड्स का यहाँ पे, चार्ल्स वुड का यहाँ पे एक तस्वीर भी है, उसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ विद्यार्थियों एक शब्द आया मैग्ना कार्टा। ये मैग्ना कार्टा क्या होता है विद्यार्थियों? इस शब्द को आप इतिहास में भी और भी कई मामलों में आप इस शब्द का प्रयोग आप अपने जीवन में लगातार सुनेंगे। तो मैग्ना कार्टा क्या है, उस संदर्भ में मैं थोड़ी सी टिप्पणी किया हूँ, इसको आप ध्यान से देख लीजिए। विद्यार्थियों, मैग्ना कार्टा का संबंध जो है इंग्लैंड से ही है। और दूसरी बात है कि मैग्ना कार्टा को हम लोग एक अधिकारों का दस्तावेज कहते हैं और ये बहुत पुराना है। इसका संबंध 1215 ईस्वी के उस समय के जो इंग्लैंड के राजा थे किंग जॉन, उनसे है और उनके द्वारा एक दस्तावेज जारी किया गया था जिसको कहा गया है मैग्ना कार्टा। और विद्यार्थियों, इसका संबंध नागरिकों के मूल अधिकारों से है। और आगे आप देखिए, आगे चलकर मैग्ना कार्टा शब्द का प्रयोग ऐसे दस्तावेजों के लिए भी किया जाने लगा जो काफ़ी महत्वपूर्ण हों और अधिकारों से जुड़े हुए हों। तो सामान्य प्रयोग में वुड्स डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। तो इन बातों को विद्यार्थियों आपको याद रखना है। हम कुछ और आगे बढ़ते हैं और वुड्स डिस्पैच के बारे में थोड़ा और डिटेल्स में जाते हैं। विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे फोकस करें। इस दस्तावेज में यूरोपीय शिक्षा का व्यवहारिक लाभ आर्थिक क्षेत्र में बताया गया था। विद्यार्थियों, जो वुड्स डिस्पैच लंदन से भारत भेजा गया, भारत किसके पास भेजा गया? उस समय के जो ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डलहौजी, उनके पास भेजा गया। और ये बताया गया कि वुड्स डिस्पैच में जो कुछ लिखा गया है उसको भारत में इम्प्लीमेंट करना है शिक्षा के क्षेत्र में। शिक्षा के क्षेत्र में उन चीज़ों को लागू करना है। और लागू करने से क्या होगा? लागू करने से जो है भारत का आर्थिक क्षेत्र जो है वो प्रभावित होगा। कैसे और किस प्रकार से, इसको आप ध्यान से सुनिए। इस दस्तावेज में यूरोपीय शिक्षा का व्यवहारिक लाभ, यूरोपीय शिक्षा का मतलब स्टूडेंट्स वेस्टर्न एजुकेशन, यानी कि हमारे देश की जो परंपरागत शिक्षा व्यवस्था थी वो नहीं, आज जो आप शिक्षा व्यवस्था देख रहे हैं वो व्यवस्था, यानी कि लॉर्ड मेकाले की जो शिक्षा व्यवस्था है उसी को थोड़ा और आगे बढ़ाया गया है ना। उसको क्या चीज़ से जोड़ा गया? उसको आर्थिक क्षेत्र से जोड़ा गया, उसको व्यापार से जोड़ा गया कि कैसे इंग्लैंड में, में जो बनी हुई वस्तुएँ हैं वो भारत में ज़्यादा से ज़्यादा खपें, कैसे भारत के लोग जो हैं कोट और टाई पहने, कैसे भारत के लोग जो हैं वो ऐसे सा, मतलब साधनों का उपयोग करें जो चीज़ें इंग्लैंड में बन रही हैं तो उसका हम उपभोक्ता बने। कैसे बने, है ना? तो देखिए, इस दस्तावेज में यूरोपीय शिक्षा का व्यापारिक लाभ आर्थिक क्षेत्र में बताया गया था। उसके मुताबिक यूरोपीय शिक्षा के माध्यम से भारतीयों को व्यापार और वाणिज्य के विस्तार से होने वाले लाभों और देश के संसाधनों के विकास का महत्व समझाने में मदद मिलेगी। बच्चों, आप पेज नंबर 92 पे फोकस कीजिए, ये सारी सामग्री यहाँ पे है। यदि उन्हें यूरोपीय जीवन शैली से अवगत कराया गया तो उनकी रुचियों, यदि उन्हें यूरोपीय जीवन शैली से अवगत कराया गया, यानी किसको, हम भारतीयों को यदि हम वेस्टर्न स्टाइल सिखा दें कि कैसे कपड़ा पहनना है, कैसे रहना है, कैसा मकान बनाना है, कौन सी चीज़ें हमारी रोज़मर्रा की वस्तुएं हो सकती है, तो ये सब चीज़ें हो गया वेस्टर्न तौर तरीका। तो यदि वेस्टर्न तरीके के की रुचि पैदा कर दिया जाए भारतीयों में, वैसी आकांक्षा पैदा कर दिया जाए, तो ब्रिटिश वस्तुओं की मांग भारत में बढ़ेगी, है ना? क्योंकि तब यहाँ के लोग यूरोप में बनी चीज़ों को अपनाना और ख़रीदना शुरू कर देंगे। इस नीति पर यह भी तर्क दिया गया कि यूरोपीय शिक्षा से भारतीय ज़्यादा सत्यवादी और ईमानदार बन जाएंगे। इससे कंपनी के पास भरोसेमंद कर्मचारियों की कमी नहीं रहेगी। तो ये समझने वाली बात है विद्यार्थियों। अब आगे बढ़िए, वुड्स डिस्पैच में और कुछ जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसे मैंने अंकित किया है। सन अठारह सौ चौवन ईस्वी के नीति पत्र के बाद अंग्रेजों ने कई कदम उठाए। सरकारी शिक्षा विभाग का गठन किया गया ताकि शिक्षा संबंधित सभी मामलों पर सरकार का नियंत्रण स्थापित किया जा सके। ठीक है, विश्वविद्यालयी शिक्षा व्यवस्था विकसित करने के लिए कदम उठाए गए। अठारह ईस्वी में जब मेरठ और दिल्ली में सिपाही विद्रोह कर रहे थे, उसी समय कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में विश्वविद्यालयों की स्थापना की जा रही थी। तो इसको आप लोग याद ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स कि एक और अठारह का विद्रोह हो रहा था और दूसरी ओर कलकत्ता में, मद्रास में और बम्बई में यूनिवर्सिटी खुल रहे थे, है ना। तो इसका संबंध वुड्स डिस्पैच से ही है। और विद्यार्थियों एक बात याद रखिएगा कि कलकत्ता यूनिवर्सिटी, मद्रास यूनिवर्सिटी और बॉम्बे यूनिवर्सिटी ये भारत के सबसे पुराने यूनिवर्सिटी में गिने जाते हैं, मतलब ब्रिटिश काल के। और यदि हम लोग नालंदा और तक्ष तक्षशिला की बात करें तो वो तो अलग बात है, वो तो हमारी प्राचीन जो है वो सभ्यता से जुड़ी हुई है, है ना। आगे देखिए विद्यार्थियों, स्कूली शिक्षा प्रणाली में परिवर्तन के प्रयास भी किए गए। तो यहाँ तक आप लोग समझे होंगे विद्यार्थियों। अब थोड़ा हम लोग और आगे बढ़ते हैं। यहाँ आप देखिए स्क्रीन पे हंटर कमीशन यानी कि हंटर आयोग, ठीक है।
आगे इसमें क्या है, भारत में पश्चिमी शिक्षा के प्रचार प्रसार तथा समय समय पर उसकी समीक्षा के प्रयास औपनिवेशिक सत्ता के द्वारा किए गए। यानी कि जो कॉलोनियल रूल था, कॉलोनियल रूल में बार बार शिक्षा के संदर्भ में समीक्षात्मक जो है वो समीक्षा जो है वो होता रहा, है ना। उद्घोषणा के बाद शिक्षा के क्षेत्र में हुई प्रगति की समीक्षा के लिए विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग नियुक्त किया गया और इसमें आठ भारतीयों को भी शामिल किया गया था। ठीक है विद्यार्थियों, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विलियम हंटर के बारे में मैंने कुछ डिटेल्स लिखा हुआ है। विलियम हंटर भारतीय सिविल सेवा के पदाधिकारी होने के साथ एक बहुत बड़े विद्वान भी थे। ठीक है विद्यार्थियों, इतिहास में आगे चल के ना आप एक हंटर समिति भी पढ़ेंगे। उस हंटर समिति का इस हंटर आयोग से कोई संबंध नहीं है। उसका संबंध जो है वो जालियांवाला बाग का जो कांड है ना उससे है, है ना। तो हंटर समिति और हंटर आयोग दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। तो अभी हम जो बात कर रहे हैं वो हंटर आयोग की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो विलियम हंटर भारतीय सिविल सेवा के पदाधिकारी होने के साथ साथ एक बहुत बड़े विद्वान भी थे। आज ब्रिटिश ज़माने का जो हम इंपीरियल गजेटियर ऑफ इंडिया देखते हैं वो इन्हीं की देन है। विद्यार्थियों, इंपीरियल गजेटियर ऑफ इंडिया जो है ना, ये भारत का एक बहुत महत्वपूर्ण दस्तावेज है। इसमें संपूर्ण भारत का नक्शा भी आप, तत्कालीन नक्शा भी आप, आपको उपलब्ध होगा, है ना, और ये पुस्तकालयों में उपलब्ध है। आगे है विद्यार्थियों, हंटर कमीशन का कार्य वुड्स डिस्पैच की कमियों और खामियों को ढूंढकर नई व्यवस्था प्रदान करना था। इस कमीशन के द्वारा प्राथमिक और द्वितीयक स्तर की शिक्षा की समीक्षा की गई। तो यहाँ तक समझे होंगे बच्चों। अब हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं और उच्च शिक्षा के क्षेत्र में ब्रिटिश ज़माने में जो कुछ सुधार के प्रयास हुए उसके बारे में आपको मैं बताता हूँ। अब मैं आपको बता रहा हूँ सैडलर कमीशन के बारे में। विद्यार्थियों, आप पेज नंबर तिरानवे पे फोकस कीजिए, सैडलर कमीशन, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं माइकल अर्नेस्ट सैडलर जो कि एक शिक्षाविद थे। ठीक है, इनका संबंध विद्यार्थियों सन 1917 से 19 के बीच जो सैडलर कमीशन बना था उससे है। ठीक है, तो विश्वविद्यालयों की समस्याओं के अध्ययन और डॉक्टर के लिए डॉक्टर एम सैडलर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया था। ठीक है, इस कमीशन के माध्यम से मूल रूप से कलकत्ता यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट करनी थी, लेकिन इसके साथ ही साथ भारत में और जो भी यूनिवर्सिटी थे उसके बारे में भी रिपोर्ट करना था। आयोग में डॉक्टर आशुतोष मुखर्जी एवं डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद को भारतीय सदस्य के रूप में शामिल किया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं विद्यार्थियों, यहाँ पे दो नाम जो आए हैं, एक डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद है ना, और दूसरा नाम है डॉक्टर आशुतोष मुखर्जी का। तो ये सैडलर आयोग में भारतीय सदस्य के रूप में थे। ठीक है विद्यार्थियों, यहाँ तक आपने समझा। तो मैंने आपको वुड्स डिस्पैच के बारे में बताया, उसके बाद आपको हंटर कमीशन के बारे में बताया और सैडलर कमीशन के बारे में भी आपको बताया। अब विद्यार्थियों, आप लोगों के मन में होगा कि स्थानीय पाठशालाओं का क्या हुआ, ब्रिटिश ज्ञान का जो प्रभाव पड़ा स्थानीय पाठशालाओं पर, तो उनका क्या हुआ, क्या वे बचे रहे या वे नष्ट हो गए, है ना। तो चलिए विद्यार्थियों, आप पेज नंबर चौरानवे पे फोकस कीजिए। देखिए आप यहाँ पे लिखा हुआ है 19वीं सदी के मध्य तक, यानी कि 1850 तक, 19वीं सदी के मध्य तक कंपनी का ध्यान मुख्य रूप से उच्च शिक्षा पर था, इसलिए कंपनी में स्थानीय पाठशालाओं के कामकाज में कभी ज़्यादा दखल नहीं दिया गया। स्कूली शिक्षा के संदर्भ में ब्रिटिश सरकार को 1830 ईस्वी के दशक में स्कॉटलैंड से आए ईसाई प्रचारक विलियम एडम की रिपोर्ट से काफ़ी सहायता मिली। एडम ने, आप देख सकते हैं, बंगाल और बिहार के कई पाठशालाओं का दौरा कर अपनी रिपोर्ट में बताया था कि शिक्षा का तरीका काफ़ी लचीला है। यह लचीली प्रणाली स्थानीय आवश्यकताओं के अनुरूप होती थी। उदाहरण के लिए फसलों की कटाई के समय कक्षाएं बंद हो जाती थी, क्योंकि उस समय गांव के बच्चे प्रायः खेतों में काम करने के लिए चले जाते थे। शिक्षा मौखिक होती थी और क्या पढ़ाना है ये बातें विद्यार्थियों की जगत को देखते हुए गुरु ही तय करते थे। यानी कहने का मतलब जो टेक्स्ट बुक जैसा कोई सिस्टम विद्यार्थियों नहीं था। तो ये आप समझ गए होंगे बच्चों। और अब चलिए हम लोग देखते हैं एक ग्रामीण पाठशाला। उस समय का एक ग्रामीण पाठशाला आप देख सकते हैं विद्यार्थियों। तो एक साधारण सी कुटिया बनी हुई है और यहाँ क्या हो रहा है इसके बारे में मैं पढ़ता हूँ, आप ध्यान से सुनिए। अठारह सौ चौवन ईस्वी के बाद कंपनी ने देसी शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने का फैसला किया। कंपनी का मानना था कि इसके लिए मौजूदा व्यवस्था के भीतर ही बदलाव किए जा सकते हैं। कंपनी एक नई दिनचर्या, नए नियमों और नियमित निरीक्षणों के जरिए पाठशालाओं को और व्यवस्थित करना चाहती थी। कहने का मतलब है विद्यार्थियों कि आज जैसे हम स्कूल देखते हैं, स्कूल का एक समय होता है कि वो आठ बजे से दो बजे चलेगा या दस बजे से चार बजे चलेगा, या कुछ एक टाइमिंग होती है, इतने समय टिफ़िन होगी, first bell, second bell, third bell, ऐसा कुछ सिस्टम होगा, है ना। उसमें क्लास वाइज की पहले कौन टीचर आएंगे पढ़ाने, फिर दोबारा कौन आएंगे टीचर, मैंने एक शेड्यूल होता है आज के ज़माने में। लेकिन विद्यार्थियों ग्रामीण पाठशालाओं में ऐसा नहीं था, है ना। तो अठारह सौ चौवन ईस्वी के बाद क्या हुआ, कंपनी ने देसी शिक्षा व्यवस्था में भी सुधार लाने का फैसला किया और कंपनी का मानना था कि इसके लिए मौजूदा व्यवस्था के भीतर ही बदलाव किए जा सकते हैं। कंपनी क्या ने क्या किया, एक नई दिनचर्या को लाया, नए नियमों को लाया और नियमित रूप से इंस्पेक्शन करना भी शुरू कर दिया। इंस्पेक्शन का मतलब विद्यार्थियों निरीक्षण, कि वहाँ पढ़ाई हो रही है कि नहीं, कायदे से पढ़ाई हो रही है कि नहीं, नियम सम्मत पढ़ाई हो रही है कि नहीं। तो ये सब कुछ है विद्यार्थियों। तो यही सब है। और अब आगे चल कर के हम लोग को थोड़ा देखना है अंग्रेजी शिक्षा का प्रभाव। तो अंग्रेजों ने जो शैक्षिक मतलब पृष्ठभूमि तैयार की, वो तो एक तरह से देखा जाए तो उसमें आमूल चूल परिवर्तन आ गया। तो अंग्रेजी शिक्षा का हमारे ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, इस, इसकी भी हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। विद्यार्थियों ध्यान से देखिए, भारत के शिक्षा के बारे में केवल अंग्रेज अफसर ही नहीं सोच रहे थे। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत से ही भारत के विभिन्न भागों के बहुत सारे विचारक शिक्षा के व्यापक प्रसार की जरूरत पर जोर देने लगे थे। यूरोप में आ रहे बदलावों से प्रभावित कुछ भारतीयों का मानना था कि पश्चिमी शिक्षा भारत का आधुनिकीकरण कर सकती है। राजा राम मोहन राय जैसे भारतीयों ने प्रभावशाली तरीके से पाश्चात्य ज्ञान की अध्ययन की वकालत की। ये तो आप जानते हैं विद्यार्थियों, उन्होंने उसकी महत्ता का आधुनिक पश्चिम के वैज्ञानिकों और लोकतांत्रिक चिंतन के खजाने की कुंजी के रूप में स्वीकार किया। परंतु बहुत सारे भारतीय पश्चिमी शिक्षा के विरुद्ध थे। उनका मानना था कि पश्चिमी शिक्षा ने भारतीय समाज पर नकारात्मक प्रभाव डाला। पश्चिमी शिक्षा ने भारतीय संस्कृति को भौतिकवादी स्वरूप दिया, जो भारतीय नैतिक मूल्यों के विरुद्ध था। तो ये तो हम आज भी सोचते हैं विद्यार्थियों कि मैकाले की जो शिक्षा पद्धति है या जो अंग्रेजी सिस्टम है, इसमें क्या हुआ है कि परंपराओं का ह्रास तो हुआ ही है, भाषा संस्कृति का भी कुछ ह्रास हुआ है, और जिस तरह से हम लोग पढ़ाई करते थे वो पढ़ाई आज नहीं है। आज जो पढ़ाई है वो एक तरह से वेस्टर्न पढ़ाई है, जो यूरोपीय देशों में पढ़ाई होती है वो पढ़ाई है। और इस पर बहुत कुछ कहने की गुंजाइश है विद्यार्थियों, लेकिन इस वीडियो को मैं समझता हूँ कि यहीं पे हम लोगों को समाप्त करना चाहिए। और एक बात और विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे आप देख सकते हैं यहाँ कुछ टिप्पणी किया हुआ है, इस टिप्पणी को आप ध्यान से पढ़िए और इसमें आपको समझ में आएगा कि आपको Jharkhand DG school app download करना क्यों ज़रूरी है। और साथ ही साथ विद्यार्थियों कि आप वीडियोस पर कुछ कमेंट भी कर सकते हैं जो आपको रुचिकर लगते हैं, उन पे आप समीक्षात्मक कुछ भी नोट्स तैयार कर सकते हैं। और यदि आपको लगता है कि कुछ चीज़ें छूट गई हैं तो उसके लिए आप आग्रह भी कर सकते हैं कि उस चीज़ को आप सर बनाइए ताकि मैं उस पर विशेष रूप से फोकस कर सकूं। तो ठीक है विद्यार्थियों, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं। जय हिंद बच्चों, जोहार बच्चों।